नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का भारत के सबसे बड़े ऑनलाइन चैनल Unacademy पर और भारत के सबसे बड़े ऑनलाइन चैनल Unacademy के UP Mantra पे जुड़े हैं। सुबह के नौ बज चुके हैं, समय है आपका Daily News Analysis का। Daily News Analysis जहां देश विदेश के प्रमुख समाचारों का संकलन लेकर मैं उपस्थित हो जाता हूं और जिसके माध्यम से मेरा पूरा प्रयास होता है कि आपकी जो भी आगामी परीक्षाओं हों उन आगामी परीक्षाओं में आप अपना बेहतर प्रदर्शन कर सकें। तो फटाफट सभी लोग ऑनलाइन आ जाइए और अपने सारे मित्रों के साथ भी क्लासेस के लिंक को साझा कर दीजिए कि सभी जो हैं वो जुड़ जाएं, है ना। सभी जगह है, अपने सारे फ्रेंड्स के साथ साझा कर दीजिए। रेखा, काजल, अमन, रूबी, अनीता, निशा, आलोक, सभी का स्वागत, सभी का अभिनंदन। और फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए कि यहाँ आने वाली हर क्लासेस के बारे में आपको समय पर जानकारी मिल सके। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। अमीश, स्वागत है। और दोस्तों इस समय आप जुड़े हैं Unacademy, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है UPPSC और UPSSSC के लिए। और यहाँ अगर आप प्लस का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको अनलिमिटेड लाइव और रिकॉर्डेड कोर्सेज जो है वो इंडिया के बेस्ट एजुकेटर के साथ देखने को मिलेगा। इसके लिए आपको जो कोड यूज करना है वो कोड क्या है, Anup10। इस कोड को आप ध्यान रखिएगा और इसका यूज करके आप क्या कर सकते हैं, सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। ये मेरा प्रोफाइल है दोस्तों और ये टेलीग्राम लिंक है, इसके माध्यम से जो है आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, जहां आपको क्लासेस के पीडीएफ्स और जो भी अतिरिक्त जानकारी होगी यहाँ आपको मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज के सेशन को। और आज के सेशन में जो है ये पहला न्यूज आपको दिख रहा है, इस पहले न्यूज़ पे हम आ जाते हैं। मिंट से लिया हुआ न्यूज़ है। न्यूज़ है UPSC exam 2020, Supreme Court refuses to hear plea to quash final selection list for alleged violation of 50% quota. दोस्तों अभी हमने देखा कि 24 सितंबर को जो है, 24 सितंबर 2021 में जो है UPSC सिविल सर्विसेज एग्जाम यानी कि संघ लोक सेवा आयोग के आ, जो परीक्षा थी, सिविल सर्विसेज एग्जाम थी, उसका रिजल्ट आया है। और उस रिजल्ट में आरक्षण को लेकर एक विवाद उठ रहा था कि उसमें आरक्षण का जो बात हो रहा था कि इसमें क्या किया गया है कि वायलेशन ऑफ 50% कोटा, ठीक है ना, तो पंद्रह पचास परसेंट जो आरक्षण है इसके कोटे को जो है उसका वायलेशन हुआ। इसको लेकर एक याचिका दायर की गई थी सुप्रीम कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट ने जो है इसको सुनने से जो है वो मना कर दिया है, इस याचिका को जो है वो खारिज कर दिया है। क्या है पूरा ये आरक्षण का मामला और ये पूरा मामला है क्या है, इसके बारे में जो है हम लोग पढ़ते हैं, इसको हम लोग देखते हैं और समझते हैं और समझते हैं भारतीय संविधान के अंतर्गत जो आरक्षण का प्रावधान है वो आरक्षण का प्रावधान क्या है, इसके बारे में भी देखते हैं। ये टॉपिक दोस्तों आपका जनरल स्टडीज पेपर टू से संबंधित है, GS paper two Indian polity से संबंधित है। और इंडियन पॉलिटी में जो आरक्षण के प्रावधान हैं उनके, उनसे संबंधित है, ठीक है। तो दोस्तों न्यूज़ है 50% आरक्षण सीमा, और जैसा मैंने कहा कि अभी हाल ही में जैसा UPPSC का रिजल्ट आया और संघ लोक सेवा आयोग का जो 24 सितंबर 2021 को रिजल्ट जो घोषित किया गया था, है ना, उस सिविल सर्विस सिविल सेवा परीक्षा 2020 का जो है अंतिम जो परिणाम आया, तो उसको लेकर जो है वो 50% आरक्षण सीमा का उल्लंघन करने की आ, सीमा तक और रद्द करने की मांग करने के लिए जो था इसको क्या किया गया था कि याचिका दायर की गई थी। पूरा मामला ये था कि इस याचिका में ये कहा गया था कि जो UPPSC है यानी कि संघ लोक सेवा आयोग है, इसने अपने जो घोषित परिणाम है उस परिणाम में टोटल सीट का जो 55% है वो क्या किया है, समान वर्ग के जो उम्मीदवार हैं उन्हें दे दिया है, और आरक्षित वर्ग के पैंसठ दशमलव चार चार परसेंट उम्मीदवारों को सिविल सेवा में नियुक्त किए जाने की सिफारिश की है, जो कि सामान्य श्रेणी के उम्मीदवारों की योग्यता को पूरी तरह से जो है वो प्रभावित करता है, ऐसा कहा जा रहा है, ठीक है ना। अब इस संबंध में अगर हम बात करें तो इस संबंध में यह भी तर्क दिया गया कि जो भी नियुक्तियां हैं इन नियुक्तियों के लिए सामान्य आरक्षित कोटे के तहत केवल 40% सीटों को जो है चिन्हित किया गया है, जो कि इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ के जो मामला था उन्नीस सौ बानवे, उसमें जो पचास परसेंट की जो सीमा निर्धारित थी उस सीमा का क्या किया गया है, उल्लंघन किया गया है, है ना। आप सभी को मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है ना? आवाज़ क्लियर है, वॉइस क्लियर है ना? एक बार मुझे बता दीजिएगा आपको। नेटवर्क इशू तो नहीं आ रहा है ना? नेटवर्क इशू हो रहा है क्या? अनीता स्टक हो रहा है, अमीश अब सही हो गया होगा, सुषमा ठीक। और एक बार शेयर मार दीजिए कि सभी जो हैं वो जुड़ जाएं, काफ़ी सारे स्टूडेंट अभी जुड़े नहीं हैं, तो शेयर कर दीजिए कि सभी के सभी स्टूडेंट जो हैं वो <coughs> जुड़ भी जाएं, है ना। तो मैंने क्या कहा कि मामला क्या था कि मामला ये था कि जो उन्नीस सौ बानवे का इंदिरा साहनी जो मामला था, ठीक है ना, जिसमें ये आरक्षण की सीमा को जो है वो 50 परसेंट आरक्षित करने की बात की गई थी, उसका एक तरह से जो है उल्लंघन किया जा रहा है, ऐसा कहा जा रहा है, ठीक है ना। अब इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ का उन्नीस सौ बानवे का मामला क्या था? तो दोस्तों इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ का जो उन्नीस सौ बानवे का मामला था, इस मामले में अगर हम बात करें तो इसे इंदिरा साहनी मामला के नाम से जाना जाता है, जिसे प्रायः मंडल आयोग मामले के रूप में भी कभी-कभी जाना जाता है ना। तो ये इंदिरा साहनी का मामला था और इसे मंडल आयोग को के रूप में भी जाना जाता है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के नौ न्यायाधीशों ने जो है वो आरक्षण की जो सीमा जो है उसे कितनी कर दी थी, पचास परसेंट जो है वो आरक्षण की सीमा लगा दी थी। और इस मामले में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो निर्णय दिया गया था, उस निर्णय में ये कहा गया था कि जो पिछड़े वर्ग हैं उन पिछड़े वर्गों का जो आरक्षण है वो सत्ताईस परसेंट आरक्षण को क्या किया जाएगा, बरकरार रखा जाएगा। और उच्च जातियों में जो आर्थिक रूप से जो पिछड़े वर्गों के लिए जो है वो दस परसेंट सरकारी नौकरियों में जो है वो आरक्षित करने वाली अधिसूचना को जो है वो क्या कर दिया गया था, रद्द कर दिया गया था। उन्नीस सौ बानवे का मामला है। इस समय तो हम देख रहे हैं कि दस परसेंट आरक्षण जो है वो इकोनॉमिक जो भी वीकर सेक्शन है इनको भी दस परसेंट जो है वो आरक्षण जो है वो प्रदान किया गया है, ठीक है ना। इसी मामले में उच्चतम न्यायालय ने इस सिद्धांत को भी बरकरार रखा कि आरक्षण लाभार्थियों की संख्या भारत की आबादी के पचास परसेंट से अधिक नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। ये भी एक जो है वो बहुत ही ज्यादा ध्यान देने योग्य बात है, ठीक है ना। इसको भी हमें ध्यान देना है कि उच्चतम न्यायालय ने जो है सुप्रीम कोर्ट ने एक सिद्धांत को बरकरार रखा और सिद्धांत क्या था कि जो भी आरक्षण की सीमा है, ठीक है ना, वो भारत की आबादी का जो पचास परसेंट की सीमा है उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। इस निर्णय में यह भी प्रावधान किया गया था कि क्रीमी लेयर की अवधारणा को भी इसके माध्यम से बल दिया गया और पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण केवल प्रारंभिक नियुक्तियों तक ही सीमित होना चाहिए और पदोन्नति में इसका लाभ नहीं होना चाहिए। एक बात और भी कहा गया जो कि बार बार आप देखते होंगे कि मीडिया के माध्यम से या न्यूज़ के माध्यम से ये बार बार एक बातें आती हैं क्या कि आरक्षण जो है वो क्या किया जाए, जैसे कि प्रमोशन में आरक्षण दिया जाए, है ना। तो बार बार ये कहा गया कि देखिए आरक्षण का जो लाभ है वो बार बार नहीं मिलेगा। एक बार आप मान लीजिए किसी सरकारी नौकरी में आप जा रहे हैं, ठीक है ना, तो सरकारी नौकरी की जो प्रक्रिया है उसमें आपको एक बार आरक्षण मिल जाएगा, है ना। अब ये नहीं कि फिर उसके बाद जब आपको वहाँ प्रमो आरक्षण मिल गया तो उसके बाद अगर आप ये कहें कि नहीं मुझे प्रमोशन में भी आरक्षण चाहिए, है ना, तो बार बार जो है वो आरक्षण नहीं दिया जा सकता है, ठीक है। तो इसको भी क्या करना है, ध्यान करना है, ठीक है ना। प्रशांत गुड मॉर्निंग। पचास परसेंट की सीमा का कारण क्या है? अब एक प्रश्न उठता है बार बार दिमाग में कि आरक्षण को पचास परसेंट तक ही क्यों सीमित किया गया।
ठीक है ना। तो दोस्तों इसके लिए 1931 में चलना होगा और भारत की जो अंतिम जातीय जनगणना है वो 1931 में हुई होगी। और इस समय आप देखते होंगे कि जितने भी राजनीतिक पार्टियां हैं, खासकर वो राजनीतिक पार्टियां जो अपने आप को पिछड़ों का नुमाइंदा बताती हैं, वो बार बार क्या कहती हैं कि फिर से जातिगत आरक्षण कर देना चाहिए, ठीक है। क्योंकि जातिगत आरक्षण में ये सीधे यही कहते हैं कि 80 से 85 परसेंट जो भारत की जातियां हैं वो पिछड़ी जातियां हैं और 15 परसेंट ही जो है वो स्वर्ण जाति है या जनरल कैटेगरी है, सामान्य कैटेगरी के लोग हैं, है ना। तो जातिगत आरक्षण गणना के बारे में बार बार बात की जाती है, लेकिन सरकार जो है इससे बचने का प्रयास करती है। सरकार सोचती है कि जातिगत जनगणना जो है वो ना की जाए, ठीक है। तो अंतिम बार अगर हम बात करें तो जातिगत जो जनगणना की गई थी वो 1931 के दौरान की गई थी और इस आधार पर जो है मंडल आयोग ने जो है वो अन्य पिछड़ा वर्ग को जो है वो चिन्हित किया था। और इसी जनगणना के आधार पर जो कि जातिगत जनगणना हुई थी, इसी जनगणना के आधार पर जो पिछड़ा वर्ग है उसे कुल आरक्षण जो दिया गया था कुल आबादी का, मतलब अगर हम बात करें तो देश की जनसंख्या की कुल आबादी का जो है ये 12 परसेंट जो था वो क्या था आपका, बावन परसेंट जो था वो आपका अन्य पिछड़ा वर्ग था। अदालत ने अपने निर्णय में आरक्षण को उचित ठहरा और कहा कि इसके लिए एक सीमा निर्धारित की जानी चाहिए, किंतु फैसला सुनाते समय जनसंख्या से संबंधित सवालों का जो है वो कोर्ट ने जो है वो किसी भी प्रकार से इसको ध्यान नहीं दिया। इसके अलावा एक तमिलनाडु का भी मामला अगर हम देखें दोस्तों, तो तमिलनाडु जो राज्य विधानसभा ने जो है वो तमिलनाडु पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति शैक्षणिक संस्थानों में सीटों और राज्य सेवा में नियुक्ति या पदों के आरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे पारित कर तमिलनाडु द्वारा निर्धारित 69 परसेंट आरक्षण सीमा को क्या है बरकरार रखा और इसे जो है उन्नीस सौ चौरानवे में जो है वो संसद द्वारा पारित छिहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से जो है वो संविधान की नौवीं अनुसूची में जो है वो शामिल कर दिया गया था, ठीक है ना। तो ये पूरा मामला रहा, सैम कुरैशी स्वागत है, ये पूरा मामला रहा जिस पे हम लोग चर्चा कर रहे हैं, ठीक है ना। अगला न्यूज है दोस्तों, इंडियन एक्सप्रेस से लिया हुआ न्यूज है, इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन्ड कॉलम से न्यूज है। न्यूज है Supreme Court's OBC data order and its impact on Maharashtra local body polls. What direction has the Supreme Court given to Maharashtra government regarding OBC data? यानी कि अन्य पिछड़ा वर्ग के डाटा से संबंधित आ, जो है इस मामले में, क्योंकि अभी हम देख रहे हैं कि महाराष्ट्र में जो है वो लोकल पोल्स हो रहे हैं ना, जैसे लोकल पोल्स मतलब नगर निगम के चुनाव, पंचायत चुनाव, इस प्रकार के चुनाव होने वाले हैं, ठीक है। तो इस पर जो है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो है एक महाराष्ट्र गवर्नमेंट को जो है एक ऑर्डर दिया गया है, ठीक है। और ये जो ओबीसी डाटा का प्रभाव क्या पड़ेगा उसके लोकल पोल्स पर, इस पर हम बात करेंगे, ठीक है ना। तो इंडियन एक्सप्रेस से लिया हुआ ये टॉपिक है और इंडियन एक्सप्रेस से लिए हुए इस टॉपिक पर हम चर्चा करेंगे, ठीक है।
उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोग को समझ आ रहा होगा। तो स्थानीय निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण का मुद्दा है, ठीक है ना, और कहाँ के स्थानीय निकाय चुनाव में, जो आपका महाराष्ट्र का है। तो सर्वोच्च न्यायालय ने दोस्तों महाराष्ट्र की एक याचिका जो थी उस याचिका पर सुनवाई कर रहा था ये सुप्रीम कोर्ट, और इसमें जो है दोस्तों दिसंबर 2021 का एक आदेश था, इस आदेश को वापस लेने का फैसला लिया, जिसमें ये कहा गया था कि जो आपके स्थानीय निकाय चुनाव होंगे, ठीक है ना, उसमें अन्य पिछड़ा वर्ग को जो आरक्षण दिया जाएगा वो कितना दिया जाएगा, 27% आरक्षण दिया जाएगा। इस पर इसने क्या कर दिया, रोक लगा दिया। सर्वोच्च न्यायालय ने महाराष्ट्र में आगामी स्थानीय निकाय चुनाव में ओबीसी को राजनीतिक आरक्षण देने की जिम्मेदारी पिछड़ा वर्ग आयोग को जो है वो सौंपी है। महाराष्ट्र एक ऐसा अकेला राज्य नहीं है दोस्तों जहां स्थानीय निकायों में ओबीसी आरक्षण पर रोक लगाई गई है। इसके पहले दिसंबर 2021 में शीर्ष अदालत ने जो है वो मध्य प्रदेश सरकार के लिए एक समान आदेश जो है वो पारित किया था, जिसमें ओबीसी सीटों को जो है वो तीन परीक्षण मानदंडों, जैसा कि 2010 का एक फैसला था उसके आधार पर पालन करने में विफल रहने पर जो है सामान्य श्रेणी के रूप में इसे क्या कर दिया गया था, अधिसूचित कर दिया गया था। इसी तरह का जो मामला मध्य प्रदेश का आया था, इसमें सरकार से ये कहा गया था कि वो एक आवेदन किया जिसमें कि राज्य को इक्यावन परसेंट ओबीसी ओबीसी आबादी के आ, का होने का जो दावा किया गया था। पूरा का पूरा जो मामला है क्या है दोस्तों, मार्च 2021 में सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार को तीन शर्तों को पालन करने के लिए कहा था, जिसमें सबसे पहला क्या था, ओबीसी आबादी से संबंधित अनुभवजन्य डेटा एकत्र करने के लिए एक समर्पित आयोग की स्थापना, आरक्षण के अनुपात को निर्दिष्ट करना और यह सुनिश्चित करना कि आरक्षित सीटों का संचयी हिस्सा कुल सीटों में से 50% का उल्लंघन ना करे, ठीक है ना। ये क्या किया गया था आपका पूरा कहा गया था। सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के बाद सरकार ने ओबीसी के जो भी आपके जो डेटा थे, ठीक है ना, इसको क्या किया गया था कि जो भी समर्पित आयोग था, जो भी इससे संबंधित आयोग था, उसकी नियुक्ति को और 50% आरक्षण की सीमा को पार किए बिना जो है वो स्थानीय निकाय में ओबीसी का जो आरक्षण है उसको 27% तक देने के लिए जो है एक अध्यादेश भी जारी किया, ठीक है ना। अदालत ने दिसंबर 2021 में यह कहते हुए इस पर रोक लगा दी कि इसे जो भी अनुभवजन्य डेटा के बिना लागू नहीं किया जा सकता और राज्य चुनाव आयोग को ओबीसी सीटों को समान श्रेणी में रखकर चुनाव कराने का जो है वो आदेश दिया, ठीक है ना। इस पर जो दलील दी गई वो दलील क्या थे कि महाराष्ट्र सरकार ने दावा किया कि शीर्ष अदालत के द्वारा दिए गए जो ये आदेश थे इसके दो प्रतिकूल जो है वो प्रभाव पड़ेंगे। ओबीसी से संबंधित व्यक्ति लोकतांत्रिक प्रक्रिया के माध्यम से निर्वाचित पदों पर चुने जाने के अवसर से वंचित होंगे, जो न केवल ओबीसी समुदाय के निवासियों की आकांक्षाओं को पूरा बल्कि अन्य सभी समुदाय के विकास में जो है वो मदद करते थे। तो ये भी कहा गया कि अगर इस प्रकार से किया जाएगा, क्योंकि एक लोकतांत्रिक प्रक्रिया के माध्यम से जो है कि ओबीसी समुदाय के लोगों का प्रतिनिधित्व है और ये जो प्रतिनिधित्व ओबीसी यानी कि अन्य पिछड़ा जो लोग हैं, ठीक है, इनका अगर तो ये क्या हो रहा है कि एक तरह से देखें तो इसका उल्लंघन हो रहा है। ओबीसी का पर्याप्त प्रतिनिधित्व गैर प्रतिनिधित्व संवैधानिक योजना के उद्देश्य व मंशा के बिल्कुल जो है वो विपरीत है। राज्य ने यह भी दावा किया कि उसने पहले ही एक आयोग नियुक्त करके डेटा डेटा एकत्र करके तीन परीक्षण दिशा निर्देशों का जो है वो पालन किया, ठीक है ठीक है। इसके अलावा महाराष्ट्र के कुछ जिलों में आरक्षण ओबीसी की जनसंख्या के अनुपात पर आधारित है और पूरे महाराष्ट्र राज्य में अगर हम बात करें तो सभी जिलों में जो सेवन ट्वेंटी सेवन परसेंट का जो है वो समग्र आरक्षण जो है वो आपका नहीं। स्थानीय निकायों में 27 परसेंट कोटा को आ, सही ठहराने के लिए मध्यवर्ती उपाय के रूप में राज्य ने एक नमूना सर्वेक्षण का उल्लेख किया, जिसमें कहा गया कि नमूना आकार में ओबीसी का जो वितरण है वो 48.6 परसेंट के आसपास पाया गया। सर्वोच्च न्यायालय ने क्या आदेश दिया? तो सर्वोच्च न्यायालय ने जो है वो महाराष्ट्र सरकार को महाराष्ट्र राज्य पिछड़ा आयोग वर्ग के द्वारा ओबीसी डेटा की जो है वो जांच करने और स्थानीय निकाय के चुनाव के उनके प्रतिनिधित्व के सिफारिश करने का जो है वो भी निर्देश दिया। सर्वोच्च न्यायालय ने जो ये अपना आदेश दिया वो आगामी जो भी आपके स्थानीय चुनाव हो रहे हैं महाराष्ट्र में, यहाँ ओबीसी कोटा को बहाल करने की संभावना को जो है इसके माध्यम से बढ़ा दिया गया है ना। इसके अलावा हम बात करें तो सरकारी आंकड़ों में राज्य के ग्रामीण विकास विभाग और शहरी विकास विभाग के गरीबी उन्मूलन, स्वास्थ्य और शिक्षा क्षेत्र हेतु स्थानीय निकाय द्वारा विभिन्न सर्वेक्षण जो है शामिल है। सरकार पूर्व पिछड़ा आयोग वर्ग के जो आंकड़ों को वर्ष 2021 की जनगणना के आंकड़ों को भी जो है इसमें हवाला दे रही है। सरकार को जो है वो एम एस सी बी सी और राज्य चुनाव आयोग के साथ उचित समन्वय सुनिश्चित करना होगा और स्थानीय निकायों में ओबीसी कोटा बहाल करने हेतु मिलकर जो है वो काम करना होगा। इसके पहले का एक मामला 2010 का था जिसमें निर्णय दिया गया था सुप्रीम कोर्ट का। तो ये जो मामला था जिसको कि हम कहेंगे के कृष्णमूर्ति बनाम भारत संघ 2010 का मामला, जिसमें सर्वोच्च न्यायालय ने जो है वो पांच न्यायाधीशों के संविधान पीठ के साथ जो है वो अनुच्छेद 243 डी सिक्स और अनुच्छेद 243 टी सिक्स, ठीक है ना, ये दो अनुच्छेद है की व्याख्या की थी, जिसके अनुसार ये कहा था कि कानून के अधिनियमन द्वारा पंचायतों और नगर निकायों में पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण की अनुमति देते हैं। और इसमें सर्वोच्च न्यायालय ने यह माना था कि राजनीतिक भागीदारी की बाधाएं शिक्षा एवं रोजगार तक पहुंच कर को सीमित करने वाली बाधाओं के समान नहीं है। समान अवसर देने हेतु आरक्षण को वांछनीय माना जाता है, जैसा कि उपरोक्त अनुच्छेदों के द्वारा अनिवार्य है। और इसके अलावा अनुच्छेद पंद्रह चार और अनुच्छेद सोलह चार के तहत शिक्षा और रोजगार में आरक्षण की परिकल्पना जो है वो की गई, ठीक है।
तो ये दूसरा न्यूज़ था दोस्तों आपके, और आप इस समय जुड़े हैं अनअकैडमी पर। और अनअकैडमी का अगर अभी तक आपने ऐप डाउनलोड नहीं किया तो अनअकैडमी का आप ऐप डाउनलोड कर लीजिए गूगल के प्ले स्टोर पे जाकर, और आप अपने मोबाइल नंबर से इसे जो है वो रजिस्टर्ड कर लीजिए। UPPSC UP triple S C goal पे चले जाइए, Anup Upadhayay नाम से आप सर्च कर लीजिए, और सर्च करने के बाद आपको क्या करना है, आप फॉलो कर सकते हैं, जिससे कि जो भी आप क्लासेस, फ्री क्लासेस, जैसे कि रात को आठ बजे इकॉनमी की क्लासेस जो है वो स्टार्ट हो चुकी है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो उसको आप लोग देखिए, जिसको कि हम लोग प्रीलिम्स और मेंस दोनों के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए डिटेल में चर्चा कर रहे हैं। और फ्री क्लासेस के लिए जो दोस्तों आपको कोड यूज करना है वो कोड क्या है, अनूप टेन का कोड है, इसका यूज कर सकते हैं। दूसरी बात दोस्तों, आज, कल और परसों तीन दिन हम लोग ओशनोग्राफी के उस टॉपिक को स्पेशल क्लास में पढ़ेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसमें हम लोगों ने प्लस क्लासेस में जब किया था तो वो कंप्लीट नहीं हो पाया था, तो इसको हम जो है स्पेशल क्लासेस में तीन टॉपिक जिसमें महासागरीय धाराओं के बारे में हम चर्चा करेंगे, तो इस क्लासेस को जो है वो आप कर सकते हैं। ये अनअकैडमी के एडवांटेज है दोस्तों कि आप एनी टाइम एनीवेयर लाइव और रिकॉर्डेड सेशन अपनी सुविधा के हिसाब से कर सकते हैं। आपके पास अपॉर्चुनिटी है इंडिया के बेस्ट एजुकेटर और इन्फ्लुएंसर से जुड़ के क्लासेस करने का, मल्टीपल क्रॉस्पॉन्डेंस कोर्सेज का आप लाभ उठा सकते हैं, workshop study session master class का लाभ उठा सकते हैं, अनलिमिटेड क्विजेस का लाभ उठा सकते हैं, स्टडी मटेरियल पीडीएफ फॉर्मेट आप होंगे और multiple live doubt clearing sessions हैं, इनका भी आप लाभ उठा सकते हैं। ठीक है, ठीक है। अगला न्यूज है दोस्तों इंडियन एक्सप्रेस से लिया हुआ। न्यूज क्या है, how Supreme Court has interpreted inheritance of daughter. ठीक है ना, ये न्यूज आपके स्क्रीन पर आपको दिख रहा है। मुकुल गुड मॉर्निंग। ठीक है ना, ये न्यूज आपके स्क्रीन पर आपको दिख रहा है। ठीक है ना, the case involve a dispute over the property of one Marappa Gounder who died in 1949 behind a daughter Kupai Amal who has died issueless in 1967। तो बेटियों को की विरासत पर सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय है, है ना, जैसा कि संपत्ति में बेटियों को अधिकार जो मिले उसके संबंध में कुछ निर्णय है, इस पर हम लोग चर्चा करते हैं। ठीक है ना, अंजलि प्रणाम।
ठीक है ना। तो इस पे हम लोग आते हैं, न्यूज़ को समझते हैं, न्यूज़ क्या है। और नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर, बिल्कुल आज नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती है और आज से जो है आप जान रहे हैं कि है ना गणतंत्र दिवस जो है इस बार जो है वो आज से ही जो है वो शुरू कर दिया जाएगा, ठीक है ना। तेईस तारीख से ही गणतंत्र, वैसे गणतंत्र दिवस पहले छब्बीस तारीख से स्टार्ट होता था और आज से ही शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो फटाफट जो है, अच्छा फटाफट सब जुड़ते हुए अपने मित्रों के साथ शेयर भी कीजिए। रितु विश्वकर्मा, मुझे मैसेज करना पड़ता है कि भैया आप लोग रहेंगे तो अच्छा लगेगा। फटाफट और अपने मित्रों के साथ भी साझा करते रहे सभी लोग, ठीक। तो बेटियों की विरासत पर सर्वोच्च न्यायालय का एक निर्णय है, इस पर हम बात करेंगे। तो दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय ने एक फैसला सुनाया है और ये उन्नीस सौ छप्पन के हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम के तहत जो है कानून में होने वाले जो पहले जो संपत्तियों पर बेटियों के समान अधिकार से के बारे में बात हो रही थी, मैंने कि संपत्ति यानी कि पिता के संपत्ति पर जो है वो बेटी का भी जो है वो समान अधिकार है, इस पर चर्चा है। इस निर्णय में एक ऐसे व्यक्ति की संपत्ति का विवाद शामिल था जिसकी वर्ष उन्नीस सौ उनचास में मृत्यु हो गई थी और वो अपने पीछे एक बेटी छोड़ गया था जिसकी उन्नीस सौ सड़सठ में जो है वो मृत्यु हो गई थी। इसके पूर्व एक ट्रायल कोड था, उसमें यह कहा गया था कि चूंकि हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के लागू होने से पहले उस महिला की जो है वो मृत्यु हो गई थी और याचिकाकर्ता और उसकी अन्य बहनें उस महिला के मृत्यु की तारीख के वारिस नहीं बनी थी, इसलिए संपत्ति में हिस्से के विभाजन के हकदार वो नहीं थे। बाद में उच्च न्यायालय ने, ने भी निचली अदालत के खिलाफ जो है वो अपील खारिज कर दिया था। देखिए इसको ध्यान दीजिएगा डेट को, ठीक है। मृत्यु कब हुई थी? नाइनटीन फोर्टी नाइन में महिला की। और हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम कब आया था? हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम आया था उन्नीस सौ छप्पन में, ठीक है ना, ठीक है ना।
ठीक है ना, क्लियर है। उन हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम आया था 1956 में, जिसके बाद ये हुआ था कि भाई बेटियां भी जो हैं उनको भी बेटों के तरह जो है वो संपत्ति में समान अधिकार होगा। लेकिन इसकी मृत्यु कब हुई थी, इस व्यक्ति की जो मृत्यु हुई थी वो 1949 में हुई थी। अब 1949 में इनकी जब मृत्यु हो गई थी, ठीक है ना, तो अब मृत्यु के पहले जो है उसने कहीं भी अपने वसीयत में नहीं लिखा था, ठीक है ना, कि मेरे मरने के बाद जो होगा मेरी संपत्ति जो है मेरी पुत्री को मिलेगा, कहीं नहीं लिखा था। वैसे तो नॉर्मली हम देखते हैं कि आजकल हम आ, हम देखते हैं कि जैसे पिता लिखे चाहे मत लिखे, है ना, वो ये माना जाता है कि भाई पिता की मृत्यु के बाद जो है उसके पुत्र या पुत्री जो है, ठीक है, उसमें संपत्ति का जो है वो बंटवारा हो जाएगा। अभी भी हम देखते हैं कि पुत्रियां यानी कि जो लड़कियां होती हैं वो आप 99% केसेस में क्या देखेंगे कि लड़कियां जो हैं वो पिता की संपत्ति पर जो है वो किसी भी प्रकार का दावा नहीं करती हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि भाई जो है वो भाई को मिल जाए और भाई जो है वो सही से रहे और भाई के साथ उसका प्रेम बना रहे, है ना। लेकिन आप देखते हैं कि कई जगह लड़कियां ऐसी भी होती हैं जो सीधे क्या करते हैं कि प्रॉपर्टी के लिए अपने भाई के साथ ही जो है वो, जैसे भाई भाई के बीच में प्रॉपर्टी का विवाद होता है, तो आजकल आप देखते होंगे कि भाई बहन के बीच में भी हमें प्रॉपर्टी का विवाद देखने को मिलता है, है ना। अब कई जगह अच्छे से हो जाता है, कई जगह विवाद जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब ये ये मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा। सुप्रीम कोर्ट पे ये मामला पहुंचा तो इसमें ये कहा गया कि भाई ये जो कोर्ट था इसने ये फैसला जो सुनाया, फैसला तो सही है क्योंकि 1956 का मामला है और 1956 में जो है वो हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम आया और उन्नीस सौ उनचास में महिला की मृत्यु हो गई है, उस हिसाब से तो भाई नहीं मिलना चाहिए बेटियों को किसका, संपत्ति का अधिकार। और पहली चीज, और इस जब ये मामला आपका हाईकोर्ट में पहुंचा तो हाईकोर्ट ने भी सीधे ये कहा कि हाँ ये ठीक है क्योंकि नियम के अनुसार तो नहीं मिलना चाहिए, लेकिन मामला जो है वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचा, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट जब मामला पहुंचा तो इस पर जो है और भी बातें की गई। तो विरासत में बेटियों की हिस्सेदारी के ऊपर जो है वो सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया। और विरासत में जो बेटियों की हिस्सेदारी के ऊपर जब सुप्रीम कोर्ट का जब फैसला आया तो सुप्रीम कोर्ट ने जो अपना फैसला सुनाया तो उसने सुनाते हुए यही कहा कि एक ऐसे व्यक्ति की संपत्ति जो बिना किसी वसीयत के मर जाता है, ठीक है ना, और उसकी केवल एक बेटी हो, तो उसकी बेटी को जो है वो समग्र रूप से उस संपत्ति पे जो है वो अधिकार होगा, ठीक है ना। मेरी बात को समझिएगा। अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति है, उसकी केवल एक ही बेटी है और उसने वसीयत नहीं लिखा, मान लीजिए उसको नहीं पता है कि भैया मैं मरने वाला है ना, मान लीजिए किसी कारण से मर जाता है, ठीक है, तो ये नैसर्गिक रूप से क्या होगा कि उसकी बेटी का ही अधिकार होगा। कई जगह आप देखते होंगे गांवों में जब किसी की बेटी होती है, ठीक है, मान लीजिए कि दो भाई हैं, एक राम और एक श्याम, राम की मान लीजिए दो बेटियां और श्याम की दो बेटे हैं, राम की मान लीजिए मृत्यु हो गई, ठीक है, तो राम की मृत्यु हो गई तो उसकी संपत्ति पर अधिकार किसका होगा? उनकी बेटियों का अधिकार होगा। लेकिन आप क्या देखते होंगे, कई जगह समाज में आपको क्या देखने को मिलता होगा कि श्याम और श्याम के बच्चे जो है वो क्या करते हैं कि राम की संपत्ति पर अधिकार देते हैं कि भाई कहते हैं सीधे कि आज भी आप गांव में देखते होंगे भाई बेटियों को कौन सा संपत्ति कैसे आके ले लेंगे, कैसे आके रह लेंगे, ऐसा आप सुनते होंगे ना, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट ने जो अपना फैसला सुनाया उस फैसले में सीधे यही कहा कि कोई अगर एक व्यक्ति है और उस व्यक्ति ने अगर वसीयत नहीं लिखा है तो भी नैसर्गिक रूप से उसकी संपत्ति पे जो अधिकार होगा वो किसका होगा? उसकी बेटी का होगा, परिवार के किसी अन्य सदस्य का नहीं होगा। इससे पहले 2020 में सर्वोच्च न्यायालय ने अपने एक निर्णय में यह सुनाया था कि पुरुष उत्तराधिकारियों के समान शर्तों पर जो है वो हिंदू महिलाओं को भी क्या है कि अपने पिता की पैतृक संपत्ति में वो भी उत्तराधिकारी बन सकती हैं या संयुक्त रूप से कानूनी उत्तराधिकारी बनने का जो है उन्हें अधिकार है, ठीक है ना। प्राचीन ग्रंथ और न्यायिक घोषणाएं क्या हैं? तो सर्वोच्च न्यायालय ने विभिन्न प्राचीन ग्रंथों और प्रसिद्ध विद्वानों के टिप्पणियों और यहां तक कि न्यायिक घोषणाओं का उल्लेख किया जिन्होंने कई महिला उत्तराधिकारी के रूप में पत्नियों और बेटी के अधिकारों को जो है वो मान्यता दी गई। विरासत की बहुत सारे जो ग्रंथ है और हिंदू धर्म से संबंधित जो ग्रंथ है, ठीक है ना, और उसके आधार पर एक मिताक्षरा कानून है और उस मिताक्षरा कानून के बारे में उल्लेख किया गया जो कि हिंदू कानून के स्रोतों के रूप में इसको लिया जाता है, ठीक है ना। तो इस मिताक्षरा कानून के में जो कहा गया उसको अभी हम लोग थोड़ी देर में देखेंगे। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने श्यामाचरण सरकार विद्याभूषण द्वारा हिंदू कानून के एक डाइजेस्ट जिसका नाम व्यवस्था चंद्रिका को भी देखा, जिसमें यह कहा गया है कि बृहस्पति को यह कहते हुए उद्धृत किया गया था कि पत्नी को उसके पति की संपत्ति का उत्तराधिकारी घोषित किया जाता है तथा उसकी अनुपस्थिति में एक पुत्र के रूप में बेटी उसके वंश को जो है वो आगे बढ़ाती रहेगी। ये सब पौराणिक जो भी कथाएं हैं, इन पौराणिक कथाओं के आधार पर जो है ये कहा गया, ठीक है ना। सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला जब सुनाया तो उसमें यह भी कहा गया कि एक पुस्तक है जिसको कि आप मनुस्मृति कहते हैं और उस मनुस्मृति में यह भी कहा गया है कि एक आदमी का बेटा उसका उत्तराधिकारी होता है और बेटी बेटे के जो है वो बराबर होती है, फिर भी अन्य उसकी संपत्ति का वारिस कैसे बन सकता है जब उसके जीवित रहने के बावजूद, ठीक है ना। तो सिंपल सी बात इसमें यही कही गई है क्या कि बेटी और बेटा जो है वो समान है, तो बेटियों का भी है जो संपत्ति में अधिकार है। एक पुराना कानून है उसको हवाला दिया गया जिसमें कहा गया है कि एक विधवा या बेटी का स्व अर्जित संपत्ति का उत्तराधिकार या एक हिंदू पुरुष की सहदायिक संपत्ति के विभाजन से प्राप्त हिस्से का अधिकार पुराने प्रथागत हिंदू कानून के तहत अच्छी से मान्यता प्राप्त है। यदि एक मृत हिंदू पुरुष निर्वासित संपत्ति एक स्व अर्जित संपत्ति है या एक सदाहिक या पारिवारिक संपत्ति में विभाजन से प्राप्त संपत्ति है तो वह उत्तर जीविता द्वारा हस्तांतरित होगी, ना कि उत्तर जीवित द्वारा, और ऐसे हिंदू पुरुष की बेटी हकदार होगी और इस तरह की संपत्ति में उसे अन्य की अपेक्षा ज्यादा से ज्यादा वरीयता दी जाएगी। ठीक है ना। तो इसमें कुल मिला के ये कहा गया कि मान लीजिए कि एक पूरा कंबाइंड फैमिली है, ठीक है, तो ये नहीं कि अगर उसके पास पुत्री है तो वो संपत्ति जो है वो पूरी कंबाइंड फैमिली में ही बढ़ जाएगी। उसकी सबसे ज़्यादा वरीयता कौन होगी उस संपत्ति की, तो जो उसकी अपनी पुत्री है वो उसको सबसे ज़्यादा वरीयता दिया जाएगा। किसमें? संपत्ति में जो है वो वरीयता दिया जाएगा। महिला की मृत्यु के बाद की संपत्ति के ऊपर बात किया गया तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर कोई हिंदू महिला बिना किसी उत्तराधिकारी के मर जाती है, है ना, मान लीजिए कोई एक महिला हिंदू महिला है और उसका कोई उत्तराधिकारी नहीं है, तो उसके पिता या माता से विरासत में मिली जो भी उसकी संपत्ति होगी वो उसके पिता के उत्तराधिकारियों के पास जो है वो जाएगी, ठीक है, जबकि उसके पति से प्राप्त जो भी संपत्ति है वो उसके ससुर के वारिसों के पास जाएगी। समझिएगा, मान लीजिए कोई महिला है जिसका नाम मान लीजिए लक्ष्मी है, ठीक है ना, अब ये लक्ष्मी जो है मान लीजिए कि अपने पिता की इकलौती पुत्री है, ठीक है ना, अब लक्ष्मी अपने पिता की इकलौती पुत्री है और मान लीजिए कि लक्ष्मी का कोई पुत्र या पुत्री नहीं है, ठीक है, तो लक्ष्मी के जो ससुराल पक्ष से जो संपत्ति आई है, ठीक है ना, उस ससुराल पक्ष से आई हुई संपत्ति का वारिस कौन होगा? जो ससुराल का परिवार होगा, अन्य लोग होंगे। और जो मायके पक्ष से संपत्ति आई है उसका अधिकारी कौन होगा? मायके पक्ष के जो भी परिवार होंगे वो इनके क्या हो जाएंगे, उत्तराधिकारी हो जाएंगे, ऐसा कहा गया है, ठीक है ना। और ये सारा चीज आप लोग अपने समाज में देखते होंगे। भारत में भूमि अधिकार और महिलाओं के ऊपर अगर हम बात करें तो एक डाटा आया है दोस्तों, जिस डेटा में ये कहा गया है कि भारत के संपत्ति के बड़े पैमाने पर अगर हम देखें तो पुत्र, पुरुष उत्तराधिकारियों को जो है वो काफ़ी हस्तांतरित करने के इच्छुक होते हैं, है ना। यानी कि हम क्या देखते हैं कि पुरुषों को, पुत्रों को जो है वो संपत्ति के ऊपर देखते हैं हम ज़्यादा भारत में जो वारिस बनाया जाता है, पुत्रियों को जो है वो अभी भी हमारा समाज जो है वो ये मानता है कि पुत्रियां जो है वो पराए घर की हैं। इसके बदले अगर हम देखें तो महिलाओं के वित्तीय स्वतंत्रता और उद्यमिता से भी इसको क्या कर दिया जाता है, वंचित कर दिया जाता है। राष्ट्रीय परिवार सर्वेक्षण का एक आंकड़ा आया था, जिस आंकड़े के अनुसार ये कहा गया था कि 43% महिला उत्तरदाताओं ने यह बताया कि उनके पास अकेले या संयुक्त रूप से घर, भूमि है, लेकिन वास्तव में संपत्ति तक जो पहुंच और महिलाओं की नियंत्रण क्षमता के बारे में जो है वो भी संदेह बना हुआ है कि उनका कितना नियंत्रण है, ठीक है।
मैनचेस्टर विश्वविद्यालय 2020 के एक वर्किंग पेपर में ग्रामीण जमींदार घरों में बमुश्किल 16 परसेंट महिलाओं के पास अपनी जमीन मानी गई है। एक सर्वे किया गया था और सर्वे में ये बताया गया था कि भारत में अगर हम बात करें तो हम क्या देख रहे हैं कि जो वर्किंग कि भारत में हम क्या देख रहे हैं, जो महिलाएं हैं तो महिलाओं की संपत्ति की जो मालिक है वो काफ़ी कम है, मात्र जो परसेंटेज जो बताया गया था वो 16 परसेंट महिलाएं हैं। पितृसत्ता समाज के बारे में बात किया गया तो कहा गया कि गहरे पितृसत्ता रीति रिवाज और ग्रामीण कृषि व्यवस्था में संपत्ति जिसे धन के प्राथमिक स्रोत के रूप में देखा जाता है, वो अधिकार काफी हद तक हम क्या देखते हैं कि पुरुष उत्तराधिकारों को जो है वो प्रदान किया जाता है। राज्य का कानून क्या कहता है तो कृषि भूमि के लिए विरासत कानून में केंद्रीय व्यक्तिगत कानून और राज्य कानूनों में जो है वो क्या है, काफी विरोध है। इस संबंध में अगर हम देखें जैसे पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया और यहाँ तक दिल्ली में हम देखते हैं कि प्रतिगामी उत्तराधिकारी का जो है वो प्रावधान है। हरियाणा ने दो बार जो है वो हिंदू आपका जो उत्तराधिकार अधिनियम 1956 के माध्यम से महिलाओं को दिए गए प्रगतिशील अधिकारों को छीनने की कोशिश भी की है, जबकि यूपी ने 2016 से विवाहित बेटियों को प्राथमिक उत्तराधिकारी नहीं माना है, ठीक है ना। तो 2016 से अगर हम बात करें तो उत्तर प्रदेश में जो है वो राज्य कानून यही बना है कि उसमें ये कहा गया है कि जो संपत्ति है उसमें जो अगर शादीशुदा महिला है, ठीक है, तो उसको क्या है प्राथमिक उत्तराधिकारी नहीं माना, उत्तराधिकारी माना है लेकिन उसको प्राथमिकता जो है वो नहीं दी गई है। जमीनी स्तर पर इसका क्या विरोध हो रहा है तो कई उत्तर भारतीय राज्यों में हम क्या देख रहे हैं कि महिलाओं के लिए जमीन के पंजीकरण का जमीनी स्तर पर जो है वो विरोध भी हो रहा है और इसके माध्यम से हम क्या देख रहे हैं कि महिला सशक्तिकरण या संपत्ति का अधिकार की जो ये पूरी की पूरी योजना है ये क्या हो जा रही है, आपकी अधूरी परियोजना हो रही है। हिंदू अधिकार अधिनियम 1956 क्या है तो हिंदू कानून की मिताक्षरा धारा को हिंदू अधिकार अधिनियम 1956 के रूप में जो है संहिताबद्ध किया गया है, जिसमें यह कहा गया है कि संपत्ति के वारिस एवं उत्तराधिकार, ठीक है, के तहत जिसने कानून उत्तराधिकारी के रूप में केवल पुरुषों को जो है वो क्या की गई है, मान्यता दी गई है। यह उन सभी पर लागू होता है जो धर्म से मुस्लिम, ईसाई, पारसी या यहूदी नहीं है। बौद्ध, सिख, जैन और आर्य समाज, ब्रह्म समाज के अनुयायियों को जो है इस कानून के तहत जो है वो क्या किया जाता है, हिंदू माना जाता है। एक अविभाजित हिंदू परिवार में कई पीढ़ियों से संयुक्त रूप से कई कानूनी उत्तराधिकारी मौजूद हो सकते हैं। कानूनी उत्तराधिकारी परिवार की संपत्ति की संयुक्त रूप से जो है वो देखरेख करते हैं। हिंदू उत्तराधिकार संशोधन अधिनियम 2005 क्या है तो 1956 के अधिनियम को जो है वो सितंबर 2005 में क्या किया गया, संशोधित किया गया और 2005 से संपत्ति विभाजन के मामले में महिलाओं को जो है वो क्या किया गया था कि सहदायक यानी कि कॉपसीनर के रूप में जो है वो मान्यता दी गई थी। इस संशोधन के तहत ये कहा गया था कि पुत्री को भी जो है वो पुत्र के समान जो है अपने पिता की संपत्ति पर अधिकार है और यह कानून जो है वो पैतृक संपत्ति या व्यक्तिगत संपत्ति में उत्तराधिकार के नियम को जो है वो लागू करता है, जहां उत्तराधिकार को कानून के अनुसार लागू किया जाता है, ना कि इच्छा पात्र के माध्यम से। अधिनियम की धारा छह में संशोधन करते हुए एक कॉपर्सनर की पुत्री को भी जन्म से ही पुत्र के समान जो है वो क्या किया जाएगा, उत्तराधिकार माना जाएगा, ठीक है। अब मिताक्षरा कानून जो है उसके बारे में हम चर्चा करते हैं कि मिताक्षरा कानून क्या है, ठीक है ना, और थोड़ा सा इन दोनों के बीच में जो है हम तुलना कर लेते हैं। ये देखिए आपके स्क्रीन पर हिंदू कानून से संबंधित दो कानून दिख रहे हैं, एक है आपका मिताक्षरा कानून और दूसरा है आपका दयाभागा कानून। तो मिताक्षरा पद की उत्पत्ति याकलव्य स्मृति में विज्ञानेश्वर द्वारा लिखित एक टीका से के नाम से हुई थी, ठीक है। और दूसरा दयाभाग के बारे में हम बात करें तो दयाभाग पद जो है वो जीमूतवाहन द्वारा लिखी समान नाम की पुस्तक से जो है वो लिया गया। भारत के सभी भागों में जो है वो मिताक्षरा कानून का प्रभाव जो है हमें देखने को मिलता है, जैसे कि बनारस, मिथिला, महाराष्ट्र और द्रविड़ शैली में ये उपविभाजित हैं, ठीक है। दयाभागा कानून हमें बंगाल और आसाम में इसका प्रभाव जो है वो देखने को मिलता है, ठीक है। जन्म से ही संयुक्त परिवार की पैतृक संपत्ति में पुत्र की हिस्सेदारी होगी, ऐसा मिताक्षरा कानून कहता है। दयाभाग कानून क्या कहता है कि पुत्र का संपत्ति पर जन्म से कोई स्वामित्व अधिकार नहीं होता है, परंतु अपने पिता की मृत्यु के बाद स्वतः ही इस अधिकार को जो है वो प्राप्त कर लेता है। मिताक्षरा कानून में कहा गया है कि एक पिता के संपूर्ण जीवन काल के दौरान परिवार के सभी सदस्य को कॉपर्सनरी का अधिकार प्राप्त होगा, ठीक है। दयाभाग कानून कहता है कि पिता के जीवन काल में पुत्र को कॉपर्सनर का अधिकार प्राप्त नहीं होगा। मिताक्षरा कानून कहता है कि कॉपर्सनर का भाग परिभाषित नहीं और इसे समाप्त नहीं किया जा सकता, ठीक है ना। दयाभागा कानून कहता है कि प्रत्येक कॉपर्सनर के हिस्से को परिभाषित किया गया है और इसे समाप्त किया जा सकता है। मिताक्षरा कानून कहता है कि पत्नी बंटवारे की मांग नहीं कर सकती है, लेकिन उसे अपने पति और पुत्रों के बीच किसी भी बंटवारे में हिस्सेदारी का अधिकार प्राप्त होगा, ठीक है ना। जैसे कि मान लीजिए कोई एक पत्नी है जी, ठीक है ना, बिल्कुल शिव, ठीक है। अब जैसे मिताक्षरा कानून के बारे में हम बात करें तो मिताक्षरा कानून क्या है, इसमें क्या कहता है कि मान लीजिए कि जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग अंबानी फैमिली का। अंबानी में आपने देखा था कि अनिल अंबानी, मुकेश अंबानी, दोनों का आपको देखने को मिला। आपने देखा था कि अनिल अंबानी और मुकेश अंबानी के अलावा जो संपत्ति का जो है, धीरू भाई अंबानी का जब संपत्ति का बंटवारा हुआ तो धीरू भाई अंबानी की पत्नी को भी अधिकार मिला। तो ये अधिकार जो है वो किस तहत मिला था, मिताक्षरा कानून। जिस मिताक्षरा कानून में क्या कह रहा है कि पत्नी जो है वो बंटवारे की मांग नहीं कर सकती है, लेकिन अगर पति और पुत्रों के बीच किसी भी बंटवारे में हिस्सेदारी का जो है तो उससे क्या होगा, अधिकार प्राप्त होगा, ठीक है। वहीं दयाभागा कानून क्या कहता है कि ये महिलाओं के लिए समान अधिकार मौजूद नहीं है, क्योंकि पुत्र बंटवारे की मांग नहीं कर सकता और यहाँ पिता जो है वो क्या हुआ है, आपका पूर्ण मालिक है, ठीक है। तो ये हिंदू कानून से संबंधित जो विधियां हैं, ठीक है, ये मैं आपको पीडीएफ भेजूंगा तो इसमें आप लोग और अच्छे से इसको देख लीजिएगा।
और दोस्तों ये आपका स्कॉलरशिप टेस्ट है, इसका आप लाभ उठा सकते हैं। इसके अलावा ये UPPSC मेंस टेस्ट सीरीज, इसका लाभ उठा सकते हैं। ये current टाइम से current affairs booster for UP exam है, जिसमें आप रैंक वन, रैंक टू या रैंक थ्री रहते हैं तो आपको 25% स्कॉलरशिप मिलेगा दो साल के सब्सक्रिप्शन पे। अनुप टेन का कोड यूज करके आप इसका लाभ उठा सकते हैं। लक्ष्य UPPSC 2023, ठीक है, ये सारा आपका है, इसका लाभ उठाइए। अगला है दोस्तों द हिंदू से न्यूज़ है। न्यूज़ है statehood day, PM Modi greets people of Manipur, Meghalaya और त्रिपुरा, ठीक है ना। तो मणिपुर, मेघालय और त्रिपुरा के स्थापना दिवस पे जो है 21 जनवरी को जो है इसका स्थापना हुआ था और प्रधानमंत्री और अन्य नेताओं के द्वारा जो ये तीन पूर्वोत्तर राज्य हैं, ठीक है, इनकी परंपरा और संस्कृति की जो है वो क्या की गई, प्रशंसा की गई थी। 21 जनवरी 1972 को पूर्वोत्तर क्षेत्र पुनर्गठन अधिनियम 1971 के तहत जो है वो तीन राज्यों को जो है वो पूर्ण राज्य का जो है वो दर्जा प्रदान किया गया था। मणिपुर का जो है वो भारत में जो है वो विलय किया गया था 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले जो है एक शांतिपूर्ण वार्ता के जरिए जो है, ठीक है, तो सभी राज्यों और जिनकी सीमाएं भारतीय संघ के साथ लगती थी उसको विलय करने के लिए क्या किया गया था, एकजुट होकर इस पर कार्य किया गया था, ठीक है। अधिकांश राज्यों के शासकों ने परिग्रहण के साधन यानी कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेसन नामक एक दस्तावेज पर हस्ताक्षर किए, जिसका अर्थ था कि उनका राज्य भारत संघ का हिस्सा बनने के लिए सहमत है। आज़ादी से कुछ समय पूर्ण अगर हम बात करें तो मणिपुर के महाराजा थे जिनका नाम था बोधचंद्र सिंह। उन्होंने क्या किया था कि मणिपुर के आंतरिक स्वायत्तता को बनाए रखने के लिए विलय पत्र पे जो है वो हस्ताक्षर किया था, ठीक है ना। जनमत के दबाव में महाराजा ने जो है वो जून 1948 में मणिपुर में चुनाव कराए और राज्य एक संवैधानिक राजतंत्र बन गया और इस प्रकार मणिपुर चुनाव कराने वाला भारत का जो है वो पहला भाग बन गया था या राज्य बन गया था। मणिपुर के विधानसभा में अगर हम बात करें तो भारत के साथ विलय को लेकर अत्यधिक मतभेद थे। भारत सरकार ने सितंबर उन्नीस सौ उनचास में जो है वो मणिपुर के विधानसभा के परामर्श के बिना एक विलय पत्र पर जो है हस्ताक्षर करने में जो है वो सफलता प्राप्त कर ली थी, ठीक है ना। दूसरा जो राज्य है त्रिपुरा, त्रिपुरा के विलय के बारे में बात करें तो 15 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है वो भारतीय संघ में विलय होने तक त्रिपुरा जो है एक रियासत के रूप में था। 17 मई उन्नीस सौ सैंतालीस त्रिपुरा के जो अंतिम महाराजा थे वीर विक्रम सिंह के निधन के पश्चात जो उनकी महारानी थी जिनका नाम था कंचन प्रभा, ठीक है ना, इन्होंने त्रिपुरा राज्य का प्रतिनिधित्व संभाला और भारतीय संघ में त्रिपुरा राज्य के विलय में उन्होंने जो है वो सहायक की भूमिका निभाई। इसके बाद एक राज्य है मेघालय। तो वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में गारो और खासी क्षेत्र के शासकों ने जो है वो भारतीय संघ में जो है वो प्रवेश किया। मेघालय भारत के उत्तर पूर्व क्षेत्र के स्थित एक छोटा सा पहाड़ी राज्य था जो 2 अप्रैल 1970 को जो है वो असम राज्य के भीतर एक स्वायत्त राज्य के रूप में जो है वो अस्तित्व में आ गया। वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में हमें देखें काफी बदलाव हमें देखने को मिला। उन्नीस सौ बहत्तर में पूर्वोत्तर भारत के राजनीतिक मानचित्र में काफी परिवर्तन आया और दो केंद्र शासित प्रदेश मणिपुर और त्रिपुरा और उपराज्य मेघालय को जो है वो राज्य का जो है वो दर्जा प्रदान किया गया था।
कुछ बैच कोर्सेज हैं दोस्तों आप लोगों के लिए, आप इसका लाभ उठा सकते हैं। कुछ बैच कोर्सेज हैं, आप इसका भी लाभ उठा सकते हैं, ठीक है। अगर दोस्तों आप अनअकैडमी UPPSC और यूपी ट्रिपल एस सी का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आप UPPSC upper subordinate, lower PCS, R O A R O, UPSI, UP triple S C पेट, लेखपाल, बी और ऑप्शनल कोर्स का लाभ उठा सकते हैं। और इसके लिए जो आपको कोड यूज करना है वो कोड क्या है, अनूप टेन का कोड यूज करके आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, ठीक है। फी स्ट्रक्चर आपको दिख रहा होगा, चौबीस महीने, बारह महीने, छः महीने, तीन महीने और एक महीने। अगर आप पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो आप चौबीस महीने और बारह महीने के साथ चलिए। बाकी क्योंकि ये आप जानते हैं कि इसमें यूपी ट्रिपल एस सी का भी कोर्स आपका UPPSC के साथ है, तो मान लीजिए बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो लेखपाल की तैयारी कर रहे होंगे, एसआई की कर रहे होंगे, कांस्टेबल की कर रहे हैं या अन्य परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं जो यूपी पीसीएस के यूपी गवर्नमेंट के थ्रू ले जाते हैं, तो वो छः महीने, तीन महीने और एक महीने का कोर्स उनके लिए है। लेकिन यूपी पीसीएस वालों के लिए जो है ये कोर्स है, ठीक है। लेकिन जैसे ही दोस्तों आप कोड यूज करोगे, है ना, जैसे ही आप कोड यूज करोगे A N U P one zero, आपके फ़ी में जो है आपको टेन परसेंट का जो है ऑफ मिल जाएगा। और टेन परसेंट का ऑफ मिलने के बाद जो आपकी फ़ीस होगी चौबीस महीने की तेरह हज़ार छः सौ की जगह पे बारह हज़ार दो सौ चालीस, बारह महीने की नौ हज़ार तीन सौ पचास की जगह पे आठ हज़ार चार सौ पंद्रह, छः महीने की सात हज़ार छः सौ पचास की जगह पे छः हज़ार आठ सौ पच्चीस, तीन महीने की चार हज़ार दो सौ पचास की जगह पे तीन हज़ार आठ सौ पच्चीस और एक महीने की सत्रह सौ जगह पे पंद्रह सौ तीस रुपया फीस हो जाएगी, है ना। तो आप इसका लाभ उठाइए। अच्छा, चौबीस महीने, बारह महीने और छः महीने की फ़ीस जो है वो उस पर आपको अनअकैडमी जो है वो एजुकेशन लोन भी दे रहा है। तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनके पास समस्याएं होंगी, है ना, तो आप एजुकेशन लोन भी ले सकते हैं। और एजुकेशन लोन के लिए दोस्तों मान लीजिए कि कोई आपके घर परिवार में कोई प्राइवेट सेक्टर में भी जॉब कर रहा हो या गवर्नमेंट जॉब कर रहा हो और जिनकी सैलरी आ रही होगी, तो तीन महीने का आपको सैलरी स्टेटमेंट, पैन कार्ड और आधार कार्ड का यूज करके आप एजुकेशन ले, लोन ले सकते हैं। और छत्तीस से अड़तालीस घंटे में जो है आपका एजुकेशन लोन जो है वो फाइनल हो जाता है। अतिरिक्त जानकारी के लिए आप मेरे साथ संपर्क कर लीजिए अगर कोई भी आपके जान पहचान में एजुकेशन लोन लेना चाहता है, ठीक है, तो आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं। सुपर कॉम्बो सब्सक्रिप्शन ऑफर है जिसमें आप छः महीने और बारह महीने का कोर्स है, छः महीने का फीस सात हज़ार नौ सौ साठ और बारह महीने के दस हज़ार छः सौ बीस है, इसका भी आप लाभ उठा सकते हैं। बग्स बाउंटी, अगर आपको लगता है कि आपके किसी भी एजुकेटेड क्लास में कुछ भी इनअप्रोप्रिएट कंटेंट दिखाया जा रहा है तो आप क्लेम कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के सेशन को, और आप लोग तैयार हो गए होंगे। आप सभी तैयार हो गए होंगे। पहला प्रश्न है, आईसीसी की तरफ से चुने गए विश्व की टेस्ट एकादश में निम्न में से किन भारतीय खिलाड़ियों को जगह मिली? रोहित शर्मा, आर अश्विन, ऋषभ पंत, विराट कोहली, हार्दिक पांड्या, मोहम्मद सामी, हार्दिक पांड्या, शार्दुल ठाकुर, विजय शंकर, के एल राहुल, जसप्रीत बुमराह या रविंद्र जडेजा। आपको बताना है राइट आंसर क्या है।
और 11 बजे से दोस्तों आप लोगों का ज्योग्राफी का जो है वो स्पेशल क्लास है, जिसमें हम लोग ओशनोग्राफी का वो टॉपिक जो आप लोग को याद होगा हम लोगों ने दिसंबर में पढ़ा था, तो current ओशियन करेंट्स जो हैं वो आपके छूटे थे, तो उसको मैं इन तीन दिनों में कवर कर दे रहा हूँ। तो जो भी प्लस स्टूडेंट है वो तो जुड़े हैं, बाकी सारे स्टूडेंट भी जुड़िए और अपने सारे मित्रों को भी जो है वो जानकारी दे दीजिएगा कि वो सभी स्पेशल क्लास पे जुड़ जाएंगे और इसका लाभ जो है वो ले लेंगे। तो दोस्तों जिन्होंने कहा ए रोहित शर्मा, आर अश्विन और ऋषभ पंत, वो सभी के उत्तर जो है सही हैं। और आईसीसी ने men's test team of the year 2021 का ऐलान किया, जिसमें साल 2021 के जो बेस्ट टेस्ट टीम में भारत के तीन खिलाड़ियों को जगह दी है, ठीक है ना। कौन कौन से हैं? रोहित शर्मा है, आर अश्विन है और ऋषभ पंत है। अगला प्रश्न है, मॉर्निंग कंसल्ट पॉलिटिकल इंटेलिजेंस के विश्व के तेरह नेताओं की सूची में निम्न में से किसे लोकप्रिय नेता में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? राष्ट्रपति जस्टिन ट्रूडो, राष्ट्रपति जो बाइडन, प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। अनीता, दीपू, रितु, अमिश, श्याम कुरैशी, रूबी, अंजलि। बिल्कुल सही दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जो है दुनिया में प्रधानमंत्री मतलब सबसे अगर हम बात करें पसंदीदा नेताओं की सूची में करीब इकहत्तर फीसदी रेटिंग के साथ उनका नाम जो है सबसे ऊपर है। और मॉर्निंग कंसल्ट पॉलिटिकल इंटेलिजेंस जो है वो विश्व की तेरह नेताओं की सूची में अमेरिका के राष्ट्रपति बाइडन का जो स्थान है जो है वो छठवां है, उन्हें तिरालीस फीसदी जो है रेटिंग मिली है, ठीक है। अगला प्रश्न है, मॉरिशस सरकार ने मेट्रो एक्सप्रेस परियोजना में भारत के समर्थन को लेकर एक स्टेशन का नाम निम्न में से किसके नाम पर रखने की घोषणा की है? महात्मा गांधी, राजीव गांधी, इंदिरा गांधी या लाल बहादुर शास्त्री? ऋषभ गुड मॉर्निंग। कोई नहीं अमन, आप नेटवर्क इशू होगा, आप लेट ही आंसर दे दीजिए। रूबी, काजल, अमीश, अमन, अनीता, रितु, दीपू, अंजलि। तो दोस्तों जिन्होंने कहा महात्मा गांधी, वो सभी के उत्तर जो है वो सही हैं। और मॉरिशस सरकार ने मेट्रो एक्सप्रेस की परियोजना को भारत में समर्थन को लेकर जो है वो एक स्टेशन का नाम जो है महात्मा गांधी के नाम पर रखने की जो है घोषणा की है। और महात्मा गांधी को जो है ये एक प्रकार से जो है वो सम्मान दिया जा रहा है। और इस संदर्भ में जो है वो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत और मॉरिशस जो है इसका इतिहास, संस्कृति और भाषा जो है और हिंदू महासागर में जो है साझा जल से वो एकजुट है। और मॉरिशस के बारे में बात करें अगर दोस्तों तो मॉरिशस में आपको कहाँ के लोग नजर आएंगे? आपको अपने पूर्वांचल के लोग नजर आएंगे, बिहार के लोग नजर आएंगे, है ना। तो कभी पता चलता प्रधानमंत्री जो है वो बक्सर के रहने वाले हैं, आरा के रहने वाले हैं, है ना, या पूर्वी उत्तर प्रदेश का कोई आजमगढ़ का जिला हो, चाहे बलिया, मऊ, यहीं के रहने हैं। तो मॉरिशस अगर हम बात करें तो कुल मिलाकर मॉरिशस की जो भाषा है वो भाषा भी क्या है आपकी, भोजपुरी है, है ना। जो भोजपुरी भाषा आपके पूर्वांचल और बिहार के कुछ क्षेत्रों में बोली जाती है वही मॉरिशस की भाषा है, ठीक है। तो आप लोग जानते हैं घूमने फिरने के लिए मॉरिशस के बड़ा वो रहता है कि मॉरिशस टूर पे जाएंगे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, किस देश की नेशनलिस्ट पार्टी की नेता रोबर्टा मेट्सोला को यूरोपीय संघ की संसद का अध्यक्ष चुना गया? माल्टा, नेपाल, चीन या इराक? ठीक है, तो दोस्तों जिन्होंने कहा माल्टा ए, वो सभी के उत्तर जो है वो सही। और द्वीपीय देश माल्टा की नेशनल पार्टी का जो नेता है रॉबर्ट मेट्सोला को जो है यूरोपीय संघ की संसद की का अध्यक्ष चुना गया है। और मेट्सोला ने पिछले सप्ताह जो है वो सोशलिस्ट नेशनल डेविड ससोली के निधन के बाद जो है वो ढाई साल के कार्यकाल के लिए पद ग्रहण संभल की ये संभाला है और ये यूरोपीय संसद की सबसे कम उम्र की अध्यक्ष हैं। अगला प्रश्न है, आईसीसी की तरफ से विश्व की श्रेष्ठ वनडे महिला टीम में किन दो भारतीय खिलाड़ियों को जगह दी गई है? मिताली राज व झूलन गोस्वामी, स्मृति मंधाना और शिखा पांडे, दीप्ति शर्मा और पूनम यादव, अंजुम चोपड़ा और राधा यादव। आपको बताना है कि क्या है राइट आंसर। निशा, अमीश, सुषमा, अनीता, काजल, अमन, अंजलि, मुकुल, रितु, रूबी, दीपू।
चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो दोस्तों जिन्होंने कहा मिताली राज व झूलन गोस्वामी ए, वो सभी के उत्तर जो है सही हैं। और भारतीय क्रिकेटर मिताली राज और झूलन गोस्वामी को आईसीसी महिला one day team of the year 2021 के लिए चुना गया है। और आईसीसी Awards में पहले सभी टीमों का जो है घोषणा किया जा चुका है, जिसमें दो भारतीय क्रिकेटर को जो है वो जगह मिली है। कुल मिलाकर वनडे टीम में दक्षिण अफ्रीका के तीन, ऑस्ट्रेलिया के एक, वेस्ट इंडीज़ के दो और इंग्लैंड के दो और भारत के दो और पाकिस्तान के एक खिलाड़ी को जो है वो शामिल किया गया। अगला है त्रिपुरा, मणिपुर और मेघालय का स्थापना दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? 10 मार्च, 21 जनवरी, 12 मई या 15 अगस्त। आपको बताना है कि राइट आंसर क्या है। और एक जैसा कि आप लोग के द्वारा सुझाव दिया गया है, है ना, तो ये मैं फरवरी से ये काम करने वाला हूँ कि पूरे सप्ताह भर का जो current affairs का जो एमसीक्यू है वो हर संडे को जो है वो आपको स्पेशल क्लास पर एमसीक्यू जो है वो देखने को मिलेगा, पूरे सप्ताह भर का जो current affairs होगा, है ना। तो एक हर संडे को जो है वो वीकली current affairs एमसीक्यू रहेगा, जिसमें पूरे वीक के जो current affairs होंगे, ठीक है, उसको लेकर चला जाएगा स्पेशल क्लास पे। तो दोस्तों जिन्होंने कहा 21 जनवरी, अभी हम लोगों ने चर्चा भी की, वो सभी के उत्तर जो है वो सही। और 21 जनवरी को जो है त्रिपुरा, मणिपुर और मेघालय का स्थापना दिवस मनाया जाता है। और त्रिपुरा, मणिपुर और मेघालय को जो 21 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को जो है वो पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। मणिपुर और त्रिपुरा का साल उन्नीस सौ उनचास में जो है केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा मिला। और नागालैंड को जो अगर हम बात करें तो उन्नीस सौ तिरसठ में जो है वो राज्य का दर्जा दिया गया था, ठीक है। अगला प्रश्न है, इजराइल ने तीन अत्याधुनिक पनडुब्बियों की खरीद के लिए जर्मनी के साथ 20 जनवरी 2022 को कितने अरब डॉलर का रक्षा सौदा किया? एक दशमलव चार अरब डॉलर, दो दशमलव चार अरब डॉलर, तीन दशमलव चार अरब डॉलर या चार दशमलव पाँच अरब डॉलर। आपको बताना है राइट आंसर क्या है। अच्छा, दूसरा एक चीज़ और भी मैं आपको जानकारी दे दूं कि फरवरी से एक मेरा प्लान और भी है कि डेली जैसे कि शाम को हम ज्योग्राफी क्लास करें, उसके जगह पे मेरा प्लान ये है कि ज्योग्राफी या जो भी पढ़ाने वाली चीज़ें हैं, जो डिटेल में पढ़ाने वाली चीज़ें हैं, उसको अनअकैडमी के ऐप पर रखा जाए, है ना। जैसे बहुत सारे चर्चित मुद्दे होते हैं, चाहे वो इतिहास के हों, चाहे भूगोल के हों, चाहे पॉलिटी के हों, चाहे इकॉनमी के हों, चाहे सोसाइटी के हों, चाहे इंटरनल सिक्योरिटी के हों। तो सुबह तो current affairs की क्लास चल ही रही है, है ना। एक चर्चित मुद्दा जो है वो रोज़ जो है उस दिन का जो भी चर्चित मुद्दा है वो रोज़ रात को जो है वो लेकर आया जाए, है ना। और जितने मिनट के भी हो सके, 20-25 मिनट, आधा घंटे का, जिससे कि एक हॉट टॉपिक, है ना, ऐसा मेरे दिमाग में चल रहा है कि रोज़ और किस विषय से, मतलब ये नहीं मिसलेनियस टाइप का रहे, मिसलेनियस में कुछ भी हो सकता है, देश विदेश या उत्तर प्रदेश या मतलब जो भी समाचार हो जो कि चल रहा हो, है ना, इस टाइप का कुछ दिमाग में जो है, हाँ वो जनरल अवेयरनेस टाइप का। देखिए ये तुम लोग पढ़ो, जैसे कुछ भी कोई भी मुद्दा हो जो कि हॉट मुद्दा हो और किसी सब्जेक्ट की सभी सब्जेक्ट की सीमाओं से बाहर का हो, ठीक है, मतलब ये नहीं कि वो ज्योग्राफी है कि क्या है, इन्वायरमेंट है, कोई भी एक इशू जो है उसके ऊपर जो है एक, समझ रहे हैं ना, जैसे प्राइम टाइम का एक होता है ना, जैसे न्यूज़ चैनल पे आप 9 बजे देखते हैं प्राइम टाइम, है ना, जिसमें कि किसी एक मुद्दे पे जो है वो चर्चा होती है, उसी टाइप का कुछ एक प्राइम टाइम का एक ही कोई न्यूज़ हो, ठीक है, और उस पर जो चर्चा और किस विषय से है वो उससे कोई संबंध नहीं है, किसी भी विषय से हो सकता है, ठीक है, मतलब ऐसे ही अतिरिक्त जानकारी के लिए, ठीक। तो इस टाइप से मेरे दिमाग में चल रहा है, तो इस करें। और जितने भी पढ़ने पढ़ाने वाली जो चीज़ें हैं, जैसे डिटेल में जो भी चीज़ें हैं उसको हम लोग अनअकैडमी की ऐप पे करें। जैसे कि इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी की क्लासेस शाम को 4 बजे चल रही है, ठीक है ना, ठीक है ना, जैसे कि चार बजे इन्वायरमेंट की क्लासेस अभी चल रही है, अभी इस पूरे महीने जो है वो चार बजे इन्वायरमेंट की क्लासेस चलेंगी, यूट्यूब पे कल से स्टार्ट हो चुकी हैं, उसको आप लोग ज्वाइन कर लीजिए ना। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को कल जानकारी नहीं थी तो ज्वाइन नहीं किए होंगे। और फिर उसके बाद जो है थोड़ा सा जब डेप्थ वाला जब आपका इन्वायरमेंट इकोलॉजी हो जाएगा तो वो फरवरी से जो है वो हम अनअकैडमी के ऐप पर लेके आ जाएंगे, है ना, अनअकैडमी ऐप पर आ जाएंगे। और अनअकैडमी पर ऐप पे जो है बिल्कुल बिल्कुल एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा। निशा, आप ग्रुप में हो या पहली बार मेरे साथ जुड़े हो, या आपका कुछ और नाम हो और किस और नाम से आप आईडी यहाँ आ रहे हो, ठीक है। तो कुछ इस टाइप से जैसे कि दो तीन, जैसे इन्वायरमेंट इकोलॉजी आपका स्पेशल पे चलेगा, जिससे कि आप लोग नोट डाउन कर दें एकदम प्लस स्टाइल पर। इन्वायरमेंट और इकोलॉजी के अलावा इकॉनमी आपका चल ही रहा है, तो आप लोगों में से बहुत सारे स्टूडेंट इकॉनमी मिस कर दे रहे हो, तो आप सभी लोग रात को आठ बजे इकॉनमी जो है वो ज़रूर ज्वाइन किया कीजिए, है ना, ठीक है ना, सभी लोग, है ना, सुषमा, अंजलि, अमन, ठीक है, मुकुल आप तो करते ही हो, रूबी, ये सभी लोग जो है वो रात को आठ बजे इकॉनमी की क्लास जो है वो डिटेल में हो रही है और काफ़ी स्टूडेंट हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि मैक्सिमम उसमें प्लस के ही स्टूडेंट हैं और प्लस स्टूडेंट्स की डिमांड थी तो उसी पे किया गया। और ज्योग्राफी आप कर ही रहे हैं तो डिटेल्ड हम लोग पढ़ते हैं और अपना नोट्स बनाते हैं, ठीक है।
चलिए तो दोस्तों जिन्होंने कहा इजराइल, वो सभी के उत्तर जो है, जिन्होंने कहा 3.4 अरब डॉलर, वो सभी के उत्तर जो है सही है। और इजराइल ने तीन अत्याधुनिक पनडुब्बियों की खरीद के लिए जर्मनी के साथ तीन दशमलव चार अरब डॉलर का जो है रक्षा सौदा किया है। और अगला प्रश्न है, प्रतिवर्ष किस तारीख को राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल का स्थापना दिवस मनाया जाता है? उन्नीस जनवरी, दस मार्च, बारह मई या अठारह अगस्त? ठीक है, निशा प्लस के लिए आपको कोड पता ही है ना, कोड आपको जो प्लस के लिए यूज करना है वो कोड क्या है, ठीक है। और लेट मत कीजिए क्योंकि अब डेट भी आ चुके हैं एग्ज़ाम के, है ना, एग्ज़ाम के जो है वो डेट आ चुके हैं, तो आप लोग लेट मत कीजिए। बारह जून को जो है एग्ज़ाम है और कोड जो यूज करना है वो कोड है अनूप टेन। इस कोड का आप यूज करके जो है वो और डिस्काउंट ले सकते हैं। सर साइड प्लीज़। ठीक है, तो प्रतिवर्ष किस तारीख को राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल एनडीआरएफ का, तो उन्नीस जनवरी, दस मार्च, बारह मई, अठारह अगस्त। ठीक है, आपको बताना है कि राइट आंसर क्या है। अच्छा, ग्रुप में जो है इसका पीडीएफ भी शेयर हो जाता है, ये तो आप लोग को पता है ना। कल के भी current affairs का पीडीएफ जो है, ठीक है ना, कल के भी current affairs का पीडीएफ रात को मैंने साढ़े ग्यारह या बारह बजे के आसपास जो है वो टेलीग्राम पे मैंने शेयर कर दिया है, ठीक है। और ठीक है, तो दोस्तों जिन्होंने कहा उन्नीस जनवरी, वो सभी के उत्तर जो है सही है। और प्रतिवर्ष उन्नीस जनवरी को जो है राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल का स्थापना दिवस जो मनाया जाता है, ठीक है। और इसकी स्थापना जो है वो दो हज़ार छह में आपदा प्रबंधन अधिनियम दो हज़ार पाँच के तहत जो है, ठीक है, ठीक है, इसको आप लोग।
प्लस आप अनअकैडमी का लर्निंग ऐप भी डाउनलोड कर लो, है ना। अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करके आप लोग फॉलो भी कर लो आप, है ना। अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लो और डाउनलोड करने के बाद Anup Upadhyay नाम से ये स्क्रीनशॉट ले लो आप, है ना। ये स्क्रीनशॉट आप ले लो और इस नाम से आप अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पे डाउनलोड करके फॉलो कर लोगे ना, तो जो भी क्लासेस हैं स्पेशल पे भी, ठीक है, वो भी आपको मिलेंगी। जैसे कि अभी ग्यारह बजे स्पेशल पे ज्योग्राफी की क्लासेस होगी तो उस क्लासेस को भी आप देख लोगे, जो भी स्टूडेंट्स हैं, है ना। और फॉलो करिएगा, अनलॉक कोड आपसे मांगेगा, है ना, क्योंकि अगर हो सकता है आप स्पेशल पे पहली बार हो तो अनलॉक कोड मांगे तो अनूप टेन डाल के जो भी फ्री क्लासेस हैं उसका लाभ उठाइए, ठीक है। ठीक है, एक आपको ग्यारह बजे आपको क्लास देखने को मिलेगी और ज्योग्राफी की, और रात को आठ बजे इकॉनमी की क्लास आपको देखने को मिलेगी, है ना। ठीक है, ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि जैसे ही क्लास ओवर हो उसके बाद, ठीक है। और टेलीग्राम का लिंक जो है उसके माध्यम से आपको वहाँ टेलीग्राम का लिंक भी मिल जाएगा, तो आप ग्रुप में भी ऐड हो जाओगे, ठीक है। तो उन्नीस जनवरी को दोस्तों प्रतिवर्ष अगर हम बात करें तो राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल का स्थापना दिवस मनाया जाता है और इसकी स्थापना जो है वो आपके दो हज़ार छह में आपदा प्रबंधन अधिनियम के माध्यम से जो है वो की जाती है और दो हज़ार पाँच के तहत छः बटालियनों के साथ की गई थी। वर्तमान में एनडीआरएफ में बारह बटालियन है, जिनमें बीएसएफ, सीआरपीएफ की तीन तीन और सीआईएसएफ, एसएसबी और आईटीबी से दो दो बटालियन है और इसकी प्रत्येक बटालियन में एक हज़ार एक सौ उनचास सदस्य हैं। तो ये रहा दोस्तों आपका सेशन। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा, आपको पसंद आया होगा, है ना। और अभी स्पेशल सेशन आप लोग ग्यारह बजे ज्वाइन कीजिए, ठीक है। और जिसमें आप लोग ज्योग्राफी में ओशनोग्राफी, समुद्र विज्ञान में ओशन करंट्स को हम लोग पढ़ेंगे। और फिर रात को आठ बजे जो है वो ज्वाइन कीजिए आप लोग इकोनॉमी का, है ना, इंडियन इकोनॉमी, भारतीय अर्थव्यवस्था को आप ज्वाइन कीजिए, जिसमें डिटेल में हम लोग पूरा चर्चा कर रहे हैं, ठीक है। अनलॉक कोड जो यूज करना है वो अनूप टेन का अनलॉक कोड यूज कीजिएगा, ठीक है। क्या यूज करना है, अनूप टेन, है ना। और इससे आप फ्री क्लासेस जो है वो देख सकते हैं, A N U P one zero, ठीक है। तो चलिए हम लोग मिलते हैं फिर। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, ठीक है, लाइक कर दीजिए, ठीक है ना, शेयर कर दीजिए। सर से पढ़ के मुझे पुरानी याद आती है, कौन सी पुरानी याद आ गई यार अमन, ठीक है। और लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब करके बेल आइकन, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं हम लोग ग्यारह बजे तक। अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, तंदुरुस्त रहिए, हंसते खेलते मुस्कुराते हुए जीवन का आनंद लीजिए। जय हिंद, जय भारत।